आज वोकब अर्थात सिनोनिम्स और antonyms 50 सीखेंगे। पिछले दो दिनों में हमने 101, एक से 101 तक सीखा है। आज 101 से 150 तक सीखेंगे। और ये वोकअप के बारे में हम जानते हैं, इसके शब्दों के बारे में जानेंगे, किस शब्द के सिनोनिम्स क्या होते हैं, antonyms क्या होते हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट जो है, इससे हम याद करने की विधि को सीखेंगे और याद करेंगे उससे। और उसके लिए केवल पांच मिनट लगते हैं। और किसी भी एग्जाम के लिए ये जो शब्दों का चयन किया गया है अति महत्वपूर्ण है। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। और शुरू करने के पहले एक छोटा सा रिडल मतलब पहेली से शुरू करते हैं कि थोड़ा सा क्लास इंटरेस्टिंग बने। तो बोलता है I run yet I have no legs, what am I. मैं दौड़ता हूं लेकिन मेरे पैर नहीं हैं, तो मैं कौन हूं? जरा सोचें। और ये जवाब इंग्लिश में है, I run yet I have no legs, what am I. लग रहा है कुछ आपको? I run I yet I have no legs, what am I. तो देखिए अब जवाब यही है, क्या है? रनिंग नोज। नाक नाक बहता है जो है उसे इंग्लिश में हम रनिंग नोज कहते हैं। तो मतलब है नाक दौड़ रहा है, इसका मतलब हुआ पैर तो है नहीं, और यही इसका उत्तर है। तो चलिए हम अब क्लास शुरू करते हैं। ये छोटा सा पहेली था, रिडल था, इसे इंग्लिश में बोलते हैं। ये क्या होता है कि थोड़ा अच्छा लगता है, कुछ सोचने का वक्त मिलता है। अब हम शुरू करते हैं अपना क्लास। पहला जो सवाल है, वर्ड है पहला, कैलिबर। कैलिबर का मतलब होता है हिसाब। हिसाब मतलब कैलिबर करने का मतलब होता है किसी मशीन का, किसी चीज का सही रीडिंग कर रहा है कि नहीं, उसे हिसाब करना। ठीक है, इसका सिनोनिम्स में क्या क्या वर्ड हो सकते हैं? जैसे यहां पर आप देख रहे हैं ये कैलिबर कर रहा है कि लेंथ इसकी सही है कि नहीं। अब इसके सिनोनिम्स में क्वालिटी आता है, कैपेसिटी आता है, मेरिट आता है। देखिए कैलिबर से कहीं थोड़ा अलग होते हुए जा रहा है शब्द, इसके जो सिनोनिम्स हैं, लेकिन अर्थ ऑलमोस्ट एक होता है। तो कैलिबर का मतलब है हिसाब, सिनोनिम्स हैं क्वालिटी, कैपेसिटी, मेरिट। आप भी अपने मनी मन एक बार इसे बोल लें। अब इसका antonyms क्या होगा, उल्टा क्या होगा? उल्टा क्या होगा जरा सोच लेते हैं। इनएबिलिटी मतलब जो हिसाब नहीं कर पाए, इनएडिक्वेसी मतलब जो सही से नहीं कर पाए। तो फिर से बोलता हूं, कैलिबर हिसाब मतलब किसी चीज का सही हिसाब करना। इसका सिनोनिम्स होता है क्वालिटी, कैपेसिटी, मेरिट, और antonyms होता है इनएबिलिटी, इनएडिक्वेसी। चलिए अब आगे चलते हैं।
अब एक नया शब्द पे लेते हैं, लेकिन उसके पहले मैं बताना चाहता हूं कि आप इन सारे शब्दों को, जैसे 50 शब्दों को याद कैसे करेंगे, प्लीज ध्यान दें इस बात पर कि आप जैसे लास्ट पेज में जाएंगे या इसके डिस्क्रिप्शन पे भी मैंने लिंक दिया हुआ है, आप जैसे इसे क्लिक करेंगे, जैसे लास्ट पेज पे ये आएगा, जब यहां पर नहीं लास्ट पेज में जैसे इसे क्लिक करेंगे आपका ये खुलेगा, तो एक पेज पे आपको चले जाएंगे, मेरे वेबसाइट के पेज पे चले जाएंगे। वहां पे जैसे ही यहाँ इसी तरह का आपका दिया हुआ रहेगा टेस्ट जो आज आपने किया हुआ है, स्टार्ट के बटन में दबाएंगे तो देखिए यहाँ सिनोनिम्स ऑफ एब्डिकेट दिया हुआ है। अब एब्डिकेट, एब्डिकेट का देखिए सिनोनिम्स और antonyms दोनों ही है। एब्डिकेट का अर्थ होता है त्यागना, त्यागना मतलब क्विट भी छोड़ देना होता है, टेक ऑन भी हो, टेक ऑन तो मतलब त्यागना नहीं, एक्सेप्ट करना। एबेंडॉन होता है आ, छोड़ना होता है। अगर गलती से आप एक्सेप्ट मार देते हैं तो देखिए लाल हो जाता है। तो कहने का मतलब है आप इस तरह जब एक बार इसको पचास का अगर आप टेस्ट देने जाते हैं तो आपको पांच मिनट लगते हैं और तीन चार बार टेस्ट देके आप सीख सकते हैं। तो जो सही में सीखना चाहते हैं, खाली वीडियो देखना तो दूसरी बात है, जो सही में सीखना चाहते हैं उनके लिए यही है, क्योंकि इन शब्दों को बार बार रट्टा मारिए या पांच मिनट में तैयार कर लीजिए। क्या कि पहले पांच मिनट में तो हो गया तैयार, अब उसके बाद क्या करना होगा आपको दो चार बार करके परफेक्ट हो जाना होगा, फिर सात दिन के बाद एक बार कर लेना है, फिर दस पंद्रह दिन के बाद एक बार कर लेना है। इस तरह से बार बार करने से ही कोई शब्द याद होता है और दूसरा कोई भी दुनिया में विधि नहीं है जिसमें आप संपूर्ण रूप से एक दो याद कर सकते हैं शब्द, लेकिन शब्द तो उतने नहीं होंगे आपके पास, कम से कम हजार शब्द करने होते हैं किसी एग्जाम को क्रैक करने के लिए। तो आशा करता हूं कि मेरी बातों को आप समझ रहे हैं। चलिए अब दूसरे शब्द पे चलते हैं, एक और शब्द उठाते हैं। तो अभी का जो शब्द है वो है काम। काम का मतलब होता है शांत। जैसे इस नदी के सामने लड़की बैठी हुई है, पूरी शांति छाया हुआ है। अब इसका सिनोनिम्स क्या है? सिनोनिम्स में आप बोल सकते हैं पीसफुल, ट्रैंक्विल, प्लेसिड, सूद। तो काम का सिनोनिम्स जो है, समानार्थक शब्द जो है, पीसफुल, ट्रैंक्विल, प्लेसिड, सूद, ये आपके चार शब्द हुए। antonyms क्या होगा, उल्टा क्या होगा? उल्टा है एजिटेट। एजिटेट मतलब उद्वेलित होना, शांत मन है और उद्वेलित मन है, अपसेट हो जाना।
ठीक है ना, मतलब मूड खराब हो जाना। तो शांत मूड है, अपसेट मूड है, दो अलग अलग बातें हैं। तो काम का हमने अभी सीखा, सिनोनिम्स है पीसफुल, ट्रैंक्विल, प्लेसिड और सूद। ये सिनोनिम्स हुआ काम अर्थात शांत। antonyms है एजिटेट, अपसेट। चलिए अब अगले शब्द पे चलते हैं। अगला जो शब्द है कैंसिल। हम जानते हैं कैंसिल मतलब रद्द करना। अब इसके सिनोनिम्स को जान लीजिए, ठीक है ना, और इस महाशय को भी देख लीजिए। एबोलिश मतलब समाप्त करना, डिलीट मतलब काट देना, एनल मतलब रद्द करना, रिपील मतलब दूर हटा देना, रिवोक मतलब खत्म कर देना। तो ये सब के माने एक तरह से रद्द करना ही है। तो कैंसिल के सिनोनिम्स क्या हुए? Abolish, delete, annul, repeal, revoke. और antonyms क्या हुए? कैंसिल का उल्टा होगा अप्रूव, मतलब आपने मान लिया, स्वीकार किया, कंटिन्यू करना, अप्रूव, कंटिन्यू, सैंक्शन। अप्रूव और सैंक्शन एक ही अर्थ, एक ही अर्थ में है। तो हमने कैंसिल का क्या जाना? सिनोनिम्स में abolish, delete, annul, repeal, revoke. और antonym क्या है? अप्रूव, कंटिन्यू, सैंक्शन। हाँ एकदम समझ गया है भाई, देखो ये कर बोल रहा है कि समझ गया ना, एकदम समझ गया है। अब आगे चलिए, अब एक दूसरे शब्द पे आते हैं, कैनी। कैनी का मतलब होता है चतुर, चालाक, ठीक है ना, वेरी क्लेवर। तो कैनी जो है इसका सिनोनिम्स क्या होगा? क्लेवर होगा, एस्ट्यूट मतलब धूर्त, आर्टफुल मतलब वही है ना, आ, वही माने धूर्त, धूर्ततापूर्ण, चतुरतापूर्ण। antonyms क्या होगा? antonym होगा फुलिश, मूर्ख, इडियोटिक मतलब मूर्खतापूर्ण। तो कैनी का मतलब क्या होता है? चालाक। कैनी का समानार्थक क्या है? सिनोनिम्स क्या है? क्लेवर, एस्ट्यूट और आर्टफुल। antonym क्या है? फुलिश, इडियोटिक, ठीक है ना। तो आशा करता हूं इसको आप एक बार फिर से गहरी नजर से देख लीजिए। चलिए अब जो है नए शब्द पे आते हैं। अब है कि हम कैलिबर, फिर से हम उसको दोहराते हैं, मतलब हिसाब था, मतलब सही हिसाब, सिनोनिम्स क्या था? क्वालिटी था, कैपेसिटी था, मेरिट था। antonyms में क्या था?
इन क्या था याद है? इनएबिलिटी और इनएडिक्वेसी। काम का शांत था, काम का सिनोनिम्स क्या था? पीसफुल, फिर क्या था? ट्रैंक्विल, फिर क्या था? प्लेसिड, फिर क्या था? सूद। और शांत का उल्टा क्या है? एजिटेट होता है, ठीक है ना, अपसेट होता है। तो हमने फिर से मैं एक्चुअली हमने जो सीखा है उसको एक बार आ, ये कर लूं। फिर इसके आगे हमने पढ़ा था कैंसिल। कैंसिल मतलब रद्द करना, इसको एबोलिश भी होता है, ठीक है। हम इसके अगेंस्ट में डिलीट भी बोलते हैं, एनल भी बोलते हैं, रिपील भी बोलते हैं, रिवोक भी बोलते हैं। ये सारा का सारा अर्थ जो है यह रद्द करना। antonyms में क्या है? एडमिट करना, ठीक है ना, सैंक्शन करना, कंटिन्यू करना, ये तीन शब्द है, ठीक है। अब आगे आते हैं कैनी। कैनी का मतलब होता है चालाक, ठीक है ना। चालाक का सिनोनिम्स में क्लेवर होगा, आपने हमने बोला था एस्ट्यूट होगा, आर्टफुल होगा। और इसका antonyms क्या होगा? antonyms जो होगा वो होगा फुलिश होगा और इडियोटिक होगा। चलिए अब आगे चलते हैं, नए शब्दों को लेते हैं। ये तो चार जो हमने मेन शब्द थे उसके ऊपर बेस करके 28-29 शब्दों को हमने सीखा, लेकिन इसे अभी खून में मिलाना जरूरी है और खून में मिलाने के लिए टेस्ट देके ही हो सकता है। चलिए अब आगे चलते हैं। अब हमने बोला है कैंटेनकैरस। कैंटेनकैरस मतलब होता है झगड़ालू। कैंटेनकैरस का मतलब है झगड़ालू, और इसका आ, ये झगड़ालू से कुछ ज्यादा ही हो गया है, है ना, थोड़ा ज्यादा हो गया है, लगा रहा है लपाटे, देखो क्या हाल है। इसको क्वारलसम बोलते हैं, इरिटेबल बोलते हैं, आप दे रहा है बढ़िया से। antonyms को क्या बोलते हैं? अरे बाप रे बाप, रुक जा भाई। antonyms क्या होगा? गुड नेचर्ड, चीयरफुल, एमिकेबल। तो कैंटनकैरस का मतलब क्या होता है? झगड़ालू। इसका क्वारल हम जानते हैं, क्वारलसम होता है, इरिटेबल होता है। antonyms क्या होता है? गुड नेचर्ड, चीयरफुल, एमिकेबल, ठीक है। अब आते हैं दूसरा, ये शब्द है कैपिचुलेट। कैपिचुलेट का मतलब होता है, अब कैपिचुलेट का जो हम करते हैं, कैपिचुलेट का मतलब होता है हथियार डालना। कैपिचुलेट मतलब हथियार डालना।
इसका सिनोनिम्स जो है उसका सिनोनिम्स है सरेंडर, गिव अप, मतलब बोलते हैं ना सरेंडर करना, कैपिचुलेट, हथियार डाल देना, सरेंडर करना, गिव अप करना। और इसका antonyms क्या होगा? antonyms होगा रेसिस्ट, विरोध करना, डिफेंड करना। तो कैपिचुलेट का मतलब होता है हथियार डालना, कैपिचुलेट का मतलब होता है हथियार डालना। सिनोनिम्स क्या है? सरेंडर, गिव अप। antonym क्या है? विपरीतार्थक क्या है? रेसिस्ट, डिफेंड। अब चलिए अगले शब्द पे आते हैं। अगला शब्द जो है वह है कैरिकेचर। कैरिकेचर का मतलब होता है व्यंग्यपूर्ण चित्र, व्यंग चित्र जो बनाया जाता है कैरिकेचर। इसको हम सिनोनिम्स में कार्टून भी बोलते हैं, मिमिक बोलते हैं, इमिटेशन बोलते हैं और ग्रोस्टेस्क बोलते हैं। तो कार्टून, मिमिक, इमिटेशन, ग्रोस्टेस्क, ये जो है कैरिकेचर का आपका सिनोनिम्स है। antonyms में क्या होगा? उल्टा में हम क्या बोलेंगे? प्रेज और फ्लेटरी। प्रेज और फ्लेटरी में क्या होता है? प्रेज मतलब होता है आपका किसी का प्रशंसा करना और फ्लेटरी का मतलब होता है मक्खन लगाना, ठीक है। तो कैरिकेचर का, कैरिकेचर मतलब होता है व्यंग चित्र किसी का, जैसे ये बना हुआ है सब व्यंग चित्र। इसका सिनोनिम्स क्या है? Cartoon, mimic, imitation, grotesque. Antonyms क्या है? उल्टा विपरीतार्थक क्या है? प्रेज, फ्लेटरी। अब हम अगले पे शब्द पे आते हैं, वो क्या है? कैराउज। कैराउज का मतलब क्या होता है? डट कर शराब पीना, ठीक है ना, मतलब पार्टी, शराब की पार्टी बोलते हैं ना, एकदम अंधाधुंध पीना। तो अरे वाह क्या हो रहा है, देखो यहाँ, देखो फ्रॉलिक वो भी है, मतलब होश खो के शराब पीना। क्वाफ मतलब वही है, पार्टी तो है ही है, रेव और बिंगे। बिंगे जो है वो भी इसी का मतलब होता है कि शराब पी के धुत हो जाना। तो कैराउज जो है डट कर शराब पीना है, इसका मतलब फ्रॉलिक है, क्वाफ है, पार्टी तो है वाइन पार्टी, रेव और बिंगे। और antonyms क्या है? antonyms जो है इसका मतलब है फास्ट, उपवास करना, स्टार्वेशन, भूखमरी होना, बिना खाए पिए रहना। तो कैराउज जो है, कैराउज का मतलब क्या होता है? डटकर शराब पीना। इसका सिनोनिम्स है फ्रॉलिक, क्वाफ, पार्टी, रेव और बिंगे। antonyms है फास्ट और स्टार्वेशन।
आशा करता हूं देखिए ये शब्द जो है अभी आपको थोड़ा थोड़ा लगेगा कि हाँ तो हो जाएगा, लेकिन यार इसका जो पीडीएफ फाइल है वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। लेकिन मैं बार बार बोलूंगा टेस्ट जरूर दें। टेस्ट देते ही आप सीख सकते हैं और बड़े आसानी से सीख दे सीख सकेंगे। कोई पैसे वैसे नहीं लगते हैं, अपने आदत में शुमार कीजिए, केवल पांच मिनट लगता है। चलिए अब अगले पे आते हैं। अब जो है सब एक एक करके हम फिर से याद करते हैं। कैंटन कैरस का मतलब क्या था? झगड़ालू। इसका synonym क्या है? क्वारलसम था, याद है? और क्या था? क्वारलसम छोड़ के इरिटेबल था। antonyms क्या था इसका? उल्टा क्या था? उल्टा था कि गुड नेचर्ड, चीयरफुल, जो खुश रहता है, एमिकेबल, ठीक है ना, जो मृदुभाषी। कैंटन कैरस का मतलब होता है झगड़ालू। अब दूसरा हमने सुना था कैपिचुलेट। कैपिचुलेट मतलब हथियार डाल देना, सरेंडर करना, ठीक है ना। और इसको हम बोल सकते हैं दूसरा गिव अप करना, वो भी हथियार डालने का ही मतलब। antonyms क्या है? रेसिस्ट करना, ठीक है ना। फिर करना डिफेंड करना। और अगले हम दो शब्द और सीखे हुए थे, कैरिकेचर। कैरिकेचर मतलब व्यंग चित्र। कैरिकेचर मतलब व्यंग चित्र। सिनोनिम्स क्या था? कार्टून था, याद आ रहा है ना। मिमिक था, इमिटेशन था, ग्रोटेस्क था। और antonym में क्या था? antonym में था प्रेज था और फ्लैटरी था। प्रेज मतलब ये करना, क्या कहते हैं, गुणगान करना। फ्लैटरी मतलब मक्खन लगाना। कैरिकेचर के बाद हमने सीखा था कैराउज। कैराउज का मतलब क्या होता है? डट कर शराब पीना, ठीक है ना। इसका सिनोनिम्स में क्या था? फ्रॉलिक, क्वाफ, पार्टी, रेव और बिंगे। और antonyms में क्या था? antonyms में था स्टार्वेशन और फास्ट, ठीक है। तो हमने इस तरह से आज देखिए सारे शब्दों को मिलाया कर पचास शब्द हमने सीखे हैं। तो अब लेकिन क्या है कि ये शब्द जो है आपके ऐसा नहीं कि कैराउज आएगा, आपको फ्रॉलिक भी आ सकता है, क्वाफ भी आ सकता है, रेवे भी आ सकता है, बिंगे भी आ सकता है, उसका antonym पूछा जा सकता है, स्टार्वेशन आ सकता है, उसका उल्टा पूछा जा सकता है। तो ऐसे में जो है इन शब्दों को आपको खून में मिलाना होगा और इसके लिए एक ही है कि टेस्ट देना। पहली बार टेस्ट देंगे तो पांच मिनट लगेगा, दूसरी बार टेस्ट देंगे तो तीन मिनट, तीसरी बार दो मिनट, चौथी बार तो एक एक मिनट में करना शुरू करेंगे आप। और चार पांच बार पास टेस्ट देंगे तो दस मिनट लगेगा, पूरा का पूरा जो है पचास शब्द आपको याद हो जाएगा। लेकिन ये आपके पास रहेगा नहीं, इसके लिए सात दिन के बाद फिर आपको टेस्ट देना है। और टेस्ट देने के लिए अभी जो मैंने आपको बोला हुआ है कि देखिए यहाँ पर अभी जो मैं बात कर रहा हूं, अभी अगले दो मिनट के अंदर में यहाँ पर वो जो है dd academy का सिंबल आएगा। यहाँ पे उस सिंबल पे जैसे क्लिक करेंगे आप, आपको सीधा वो आपको आ, मेरे वेबसाइट पेज पे ले जाएगा। वहां वेबसाइट पेज पे ऊपर आपका टेस्ट देने का दिया है, नीचे ये वीडियो भी है और इसके साथ साथ इसमें लिंक नीचे की तरफ दिया हुआ है जिसमें आप पहले के जो वीडियो हैं उसको भी देखते हुए वहां पे भी टेस्ट दे सकते हैं। अगर आपने आप नए हैं, मुझे सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मैं आप अवश्य मुझे सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। आपने समय दिया इसलिए आप सभी को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद।